चेचक के धब्बे या गड्ढे भरना नामुमकिन नहीं है। कई तरीके हैं जिनसे हम अपने चेचक के गड्ढे भर सकते हैं, चेचक के दाग धब्बों को रिमूव कर सकते हैं। तो आज मैं आप लोग के साथ एक बहुत ही सरल होम रेमेडी शेयर कर रही हूँ, जिससे आप अपने चेचक के गड्ढों को भर सकते हो, उन्हें रिमूव कर सकते हो, दाग धब्बों से छुटकारा पा सकते हो। दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। मैं हूँ आपकी दोस्त Shruti Gupta. दोस्तों, आज का जो वीडियो है ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है। मेरे एक सब्सक्राइबर है दिनेश जी, जिन्होंने कमेंट करके पूछा था कि Chicken pox के जो गड्ढे हैं उन्हें हम कैसे रिमूव कर सकते हैं। तो आज उनकी रिक्वेस्ट पे मैं ये वीडियो बना रही हूँ, जो आप सभी लोगों के लिए यूजफुल है। दोस्तों, कई तरीके होते हैं चेचक के गड्ढे को रिमूव करने के लिए। आप डॉक्टर से भी कोई क्रीम या मेडिसिन लेकर भी इन गड्ढों को भर सकते हो, या फिर केमिकल पीलिंग करवा सकते हो, ये भी डॉक्टर करते हैं, जिससे जो दाग धब्बे हैं वो रिमूव हो जाते हैं, ठीक है। या फिर लेज़र ट्रीटमेंट होता है जिससे ये गड्ढे भर जाते हैं, लेकिन ये थोड़ा सा कॉस्टली पड़ जाता है, हर कोई नहीं करवा पाता। लेकिन घर में ही, किचन में ही कुछ ऐसे सामान हैं जिनको यूज करके, रेगुलर यूज करके हम ये गड्ढे भर सकते हैं, इन दाग धब्बों को रिमूव कर सकते हैं। तो बहुत ही सरल होम रेमेडी मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। ये होम रेमेडी आपको चार स्टेप पे करना है। सबसे पहले आपको फेस वॉश करना है, जो बहुत ही मस्ट होता है, कोई भी फेस पैक वगैरह लगाते हैं। सेकंड, हमें स्क्रब करना है। थर्ड, हमें एक पैक लगाना है और उसके बाद हमें एक क्रीम लगानी है, यानी एक नाइट क्रीम बनानी है और उसको अप्लाई करना है। ये स्टेप बहुत ही सरल है, कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है। आपका इसमें लगभग 25 मिनट लगेगा। जी हाँ, 25 मिनट लगभग लगेंगे, लेकिन 25 मिनट अगर आप रोज़ाना के अपने देंगे तो आप अपनी लाइफ को चेंज कर सकते हो, क्योंकि ये जो दाग धब्बे गड्ढे होते हैं ये हमारे आत्मविश्वास को गिराते हैं। तो बस 25 मिनट आपको अपने लिए देने हैं और इस 25 मिनट में आप इन गड्ढों से, इन दाग धब्बों से, इन चेचक के दाग धब्बों से छुटकारा पा सकते हैं। तो चलिए, किस बात की देरी, आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला स्टेप है फेस वॉश। इसके लिए आप कोई भी फेस वॉश चुन सकते हो। आ, कोशिश करिएगा नीम का या फिर ग्रीन टी का फेस वॉश लीजिए। मैंने बहुत सारे फेस वॉश का रिव्यू आप लोग के साथ शेयर किया है। ऊपर आई बटन पे आपको एक प्लेलिस्ट मिल जाएगी जहां पर आप वो सारे फेस वॉश को चेकआउट कर सकते हो, देख सकते हो। और अगर आप एक अच्छा फेस वॉश चुनना चाहते हो अपने लिए तो ये सारे वीडियोस आप लोग के लिए यूजफुल होंगे, तो आप एक बार चेकआउट कर लीजिएगा। फेस वॉश करने से हमारे फेस का जो मेकअप है, जो डर्ट हमारे फेस पे होता है वो रिमूव हो जाता है। सेकंड, हम लोग को लगाना है एक स्क्रब। स्क्रब स्क्रब बनाने के लिए हमें चावल का आटा, मलाई, नींबू और गुलाब जल चाहिए। दोस्तों, यहाँ पे मैंने पतंजलि के गुलाब जल का इस्तेमाल किया है। इन सारी चीज़ों को मिक्स करके हमें एक स्क्रब तैयार करना है। चावल का आटा बहुत ही अच्छा स्क्रब की तरह वर्क करता है।
अगर आप घर पे पीलिंग करना चाहते हो तो चावल का आटा सबसे बेस्ट होता है। ये हमारे दाग धब्बों को रिमूव करता है, साथ ही हमारे कलर को भी फेयर करता है। नींबू में विटामिन सी पाए जाते हैं और साथ ही इसमें ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है। स्किन के दाग धब्बों को रिमूव करना, कालेपन को दूर करने में ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। गुलाब जल हमारी स्किन को मॉइस्चराइज करता है और मलाई का इस्तेमाल हम अपने चेहरे को मॉइस्चराइज करने के लिए कर रहे हैं। दोस्तों, हमारा स्क्रब बन के तैयार है, अब इसे अप्लाई करते हैं। इस स्क्रब को अपने फेस पे अप्लाई करना है, पाँच मिनट की मसाज करनी है। दोस्तों, इस मसाज से आपके ऊपर की जो डेड स्किन है वो रिमूव हो जाएगी। एक्चुअली हमारी जो स्किन होती है, त्वचा होती है, वो कई परत में होती है। दाग धब्बे हमेशा ऊपर वाले परत में होते हैं। अगर हम रेगुलरली इस स्क्रब को करेंगे तो एज अ पीलिंग ये वर्क करेगा। अगर आप पीलिंग नहीं जानते हैं तो मैं आपको बता दूं, मैंने पहले ही वीडियो शेयर किया है। पीलिंग एक अच्छा तरीका होता है चेहरे के दाग धब्बों को रिमूव करने का। अगर आप पीलिंग करना चाहते हैं तो उसका भी वीडियो आपको चैनल पे मिल जाएगा। मैंने आई बटन पे और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस वीडियो की लिंक शेयर कर दी है। तो ये एक घरेलू तरीका है पीलिंग करने का, लेकिन हम पीलिंग नहीं कर रहे हैं, उसका शॉर्ट, उसका छोटा पार्ट हम यहाँ पे स्क्रब कर रहे हैं। तो आपको स्क्रब करना है, मसाज करने के बाद पाँच मिनट के लिए छोड़ देना है। देन हम ठंडे पानी से अपने फेस को वॉश कर लेंगे। वॉश करने के बाद आप देख सकते हैं इंस्टेंट मेरे फेस पे एक ग्लो नज़र आ रहा है। दोस्तों, इसके बाद हमें लगाना है फेस पैक। अब हमें बनाना है एक फेस पैक। फेस पैक बनाने के लिए आपको तीन चीज़ों की ज़रूरत है। यहाँ पे हल्दी पाउडर लेना है, ये एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर है। दूसरा हमें नींबू लेना है। तीसरा हम यहाँ पे एलोवेरा पाउडर का इस्तेमाल कर रहे हैं। ये इंडस वैली बायो ऑर्गेनिक का hundred percent natural aloe vera powder है। दोस्तों, ये एलोवेरा पाउडर में कोई भी केमिकल नहीं होता है, तो मैंने इसे परचेस किया है। अगर आप भी चाहते हैं तो इसकी लिंक मैं आपको, इसकी बाय लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सबमिट करा दूंगी। दोस्तों, एक बात और, अगर आपके पास एलोवेरा पाउडर नहीं है तो आप यहाँ पर एलोवेरा जेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हमें ये सारी चीज़ें मिक्स करनी है। उसके बाद हमें एक फेस पैक तैयार करना है। दोस्तों, इस फेस पैक को तैयार करने के लिए आप थोड़ा सा गुलाब जल भी ऐड कर सकते हो। हमारा फेस पैक बन के तैयार है, इसे अप्लाई करते हैं अपने फेस पर। इस फेस पैक को 15 मिनट के लिए अपने फेस पे लगाना है। उसके बाद ठंडे पानी से धुल लेना है। अब हम बनाएंगे एक नाइट क्रीम। नाइट क्रीम बनाने के लिए केवल आपको दो चीज़ों की ज़रूरत है, विटामिन ई कैप्सूल और एलोवेरा जेल। दोस्तों, ये विटामिन ई कैप्सूल आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पे मिल जाएंगे। ये चौबीस रुपये का पत्ता पड़ा है। इसके अंदर आपको दस विटामिन ई कैप्सूल है, पर हमें एक विटामिन ई कैप्सूल का इस्तेमाल करना है। और मैं ले रही हूँ ग्लैमिनो का 99 परसेंट प्योर एलोवेरा जेल। आपके पास कोई भी एलोवेरा जेल है, आप उसका इस्तेमाल कर सकते हो। हमें दोनों को मिक्स करके अपनी नाइट क्रीम तैयार करना है। दोस्तों, विटामिन ई हमारे स्किन के लिए बहुत ज़्यादा हेल्दी है। ये हमारे चेहरे के दाग धब्बों को रिमूव करता है, साथ ही हमारी स्किन को बहुत सारी प्रॉब्लम से बचाता है। एलोवेरा जेल हमारे स्किन के लिए बेनिफिशियल है, हम सभी को पता है। ये हमारे चेहरे के दाग धब्बों को दूर करता है, चेहरे के कालेपन को दूर करता है। हमारी नाइट क्रीम बनके तैयार है, अब इसे अप्लाई करते हैं। दोस्तों, आप जब फेस पैक लगा लें, उसके बाद आपको ये नाइट क्रीम सिंपली से लगाना है। दो मिनट मसाज करना है और रात भर के लिए छोड़ देना है। जी हाँ, इसे वॉश नहीं करना है, रात भर के लिए हम यूं ही छोड़ देंगे। दूसरे दिन जब भी हम ब्रश करते हैं तो सिंपल सा हम अपने फेस को वॉश कर लेंगे।
तो दोस्तों बस यही कुछ स्टेप है आपको फॉलो करने हैं। अगर आप डेली टाइम नहीं दे पा रहे हो तो आप वीक में तीन दिन दे सकते हो आपने ये स्टेप फॉलो करने के लिए। और अगर जल्दी रिजल्ट चाहते हो, पंद्रह दिन या बीस दिन के अंदर आप चाहते हो कि आपके सारे दाग धब्बे रिमूव हो जाएँ, तो रेगुलर इसको फॉलो करना शुरू करिए। दोस्तों अगर इसमें से कोई एक चीज़ नहीं भी है तो आप उसको लेस भी कर सकते हो। जैसे आपके पास चावल का आटा नहीं तो आप बेसन का इस्तेमाल कर सकते हो। बेसन भी काफ़ी अच्छा होता है हमारे फेस के दाग धब्बों को रिमूव करने के लिए। लेकिन मेरी मे, लेकिन मुझे चावल का आटा बहुत पसंद है क्योंकि उसे यूज करने के बाद इंस्टेंट आपके फेस पे गोरापन भी आता है। तो दाग धब्बों को रिमूव करते करते आप अपने कलर को भी निखार सकते हो अगर आप चावल का आटा इस्तेमाल कर रहे हो। और हाँ, मैं दिनेश जी को थैंक यू बोलूँगी क्योंकि अगर वो कमेंट ना करते तो शायद मैं ये वीडियो आप लोगों के साथ शेयर नहीं करती। दोस्तों आपके मन में भी कोई सवाल है, ऐसी कोई प्रॉब्लम है, आप चाहते हैं मैं उसको सॉल्व करूं, तो आप भी कमेंट्स बॉक्स पे अपनी प्रॉब्लम शेयर कर सकते हैं और मैं उस प्रॉब्लम का सोल्यूशन आप लोग के साथ शेयर करूंगी वीडियो के माध्यम से। तो दोस्तों अगर आज का वीडियो आप लोग के लिए यूजफुल हो तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और पहली बार चैनल पर आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बगल में लगी घंटी बजा दो। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।